शीत युद्ध कभ हुआ था ? तो बताये कि इसका सही जवाब क्या है ? तो इसका सही जवाब है बारह मार्च 1947 ताशकन समझोता कब हुआ था तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है 10 जनवरी 1916 ओपरेशन ब्लू स्टार कब चलाया गया था तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है 1 जून 1984 84. दुनिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है. रूस को आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है. 1973 में गलिप पैंथर्स नामक संगर्थन कब बनाया गया था तो बताईए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है 1972 आंदोलन कब शुरू हुआ था तो बताईए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है 1973 में गलिप पान्थर्स नामक संगठन कब बनाया गया था तो बताईए कि इसका सही जवाब क्या है restore 1972 ने अफगानिस्तान पर कब आकरमन किया था तो बताईए कि इसका सही जवाब क्या है so इसका सही जवाब है 2001 राजीर गांधी लोंगो वाल समझाता कब हुआ था तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है उन्नी सो पचासी भारत में रेडियो की शुरुआत कब हुई थी? तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है 1936 भारत में राशनकार्ड की शुरुआत कब हुई तो इसका सही जवाब है 14 जनवरी 1945 सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस भरी जाती है तो बताएए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है ब्यूटेन गैस भारत का पहला मुस्लिम राश्टप्टी कौन था तो बताएए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है जाकिर हुसेन LPG गैस सिलिनर में कौन सी गैस भरी जाती है तो बताएए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है प्रोपेन और ब्यूतेन मानव शरीर में कुल कितनी हड्डिया होती है तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है 206 बैलोन में कौन सी गैस भरी जादी है तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है हीलियम किस जानवर का खून सफेध होता है तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है तिल चर्टा सान किस देश का राश्चे पशु है तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है स्पेन, किस देश का राश्चिय पशु है, तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है, तो इसका सही जवाब है नेपाल, फ्रॉम फियर किसके वारा लिखी गई पुस्तक है, तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है, तो इसका सही जवाब है आंग सान्सू भारत का पहला टेस्ट्यूब बेबी कौन है? तो इसका सही जवाब है कनुप्रिया अग्रवार तेथ हाथियों का देश किसे कहते हैं? तो सही जवाब है थाइलेंड नाक साम के मुह में कौन सा जहर पाया जाना है? तो बताएए कि इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है नियोरो टॉक्सी कुप्काल में किस धातु के सरवाधिक सिक्के जारी किये गए थे? तो बताएए कि इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है सोना मिशन भारत कब आया था? तो इसका सही जवाब है 1942, स्भारत का सम्विधान कब स्विक्रित हुआ था तो इसका सही जवाब है 26 नवंबर 1949, किस देश का सम्विधान अलिखित है तो बताए कि इसका सही जवाब क्या होगा तो इसका सही जवाब है ब्रितिन, किस ग्रह को लाल ग्रह के दे हैं, तो इसका सही जवाब है, मंगल ग्रह, ताज महल किसने बनवाया था, तो बताए कि इसका सही जवाब क्या होगा, तो इसका सही जवाब है, शाह जहा, राम मंदिर का फैसला कब हुआ था, तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है, तो इसका सही जवाब है 9. November 2019 जमू कश्मीर में 370 धारा कब हती तो इसका सही जवाब है 5. August 2019 पुल्वामा हमला कब हुआ था तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब है 14. February 2019 भारत में नोटबंदी कब हुई थी तो इसका सही जवाब है 8. November 2016 जेली फिश का वैज्ञानिक नाम क्या है तो बताए कि इसका सही जवाब क्या होगा तो इसका सही जवाब है साइफो जोआ इनमें से कौन सी लगु प्लेट है तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है तो इसका सही जवाब अरेबियन प्लेग, सौर मंदल में कुल कितने ग्रह है, तो बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा, तो इसका सही जवाब है, आठ ग्रह, एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा, तो इसका सही जवाब है, 2.54 सेंटीमीटर विश्व में सबसे ज्यादा टाइम जोन वाला देश कौन है? तो इसका सही जवाब है. फ्रांस, चीन का पहला राश्चुक्ती कौन थे? तो बताईए कि इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब है. भारत रत्न का सम्मान पाने वाले पहले व्यक्ती कौन थे? तो इसका सही जवाब है. तो बताईए कि इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब है. 23 दिसम्बर गदाफी स्टेडियम किस देश में है तो बताईए कि इसका सही जवाब क्या होगा तो इसका सही जवाब है पाकिस्तान जै जवान जै किसान किसका नारा है तो इसका सही जवाब है लाल बहादुर शास्त्री नाटो का गठन कब हुआ था तो बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा तो इसका सही जवाब है 4. अप्रेल 1949 नाटो का मुख्या ने कहा है तो इसका सही जवाब है Brussels, Belgium आर्थशास्त्र के लेखक कौन है तो बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा तो इसका सही जवाब है चानक्य भारत का पहला इसाई मिशनरी कौन था? तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है सेंट थॉमस द एपोस्टरी इपिहास फुस्तक का लेखक कौन है? तो इसका सही जवाब है सन्युक्त राष्ट्र संग की स्थापना कब हुई थी? तो बताए कि इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है 24. अटूबर 1945 सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमन किया था? तो बताए कि इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब है 326 मुगल वंच का संस्थापक कौन था? तो इसका सही जवाब है बाबर, सयद वंच का संस्थापक कौन था? तो बताए कि इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब है खिजरख्खा, तुगल वंच का संस्थापक कौन था? तो इसका सही जवाब है तेमूर के आक्रमन के समय दिल्ली का शासत कौन था? तो इसका सही जवाब है जलालुदीन फिरोस खिल जी दिल्ली को राज़ानी कब बनाया गया? तो इस सवाल का जवाब आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा